अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के अहम खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्कोप का पूरा देखिए। चैनल पर नहीं हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो खबर दोस्तों मैं आपको सुनाने वाला हूँ वो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से आ रही है। तो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से लगभग चौ-, चौंतीस एक्सपर्ट को वहाँ पे गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार करने का दोस्तों रीज़न था रेसिडेंसी वॉलेशन। आप लोगों को तो पता ही अभी है कि कुवैत में कितनी ज़बरदस्त तरीके से वहाँ पे अभी चेकिंग वगैरह चलाई जा रही है। मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से, पुलिस के द्वारा, अथॉरिटी के तरफ से, सभी के द्वारा चेकिंग किया जाता है, जिनमें से सात वहाँ पे रेसिडेंसी लॉ वॉलेशन के तहत वहाँ पे पकड़ा गया है और लगभग वहाँ, और लगभग दोस्तों सत्ताईस एक्सपर्ट को पकड़ा गया है रेसिडेंसी लॉ उल्लंघन के लिए, और सात महिलाओं को पकड़ा गया है fake, fake office face made का काम करने के लिए, यानी नौकरानी का जो काम जो करती थी वो किसी और काम के लिए आई थी, पर उसके बावजूद भी वो लोग फेक मेड का काम कर रही थी, जिसके वजह से सात महिलाओं को गिरफ्तार किया गया, सत्ताईस एक्सपर्ट को गिरफ्तार किया गया है, जिनमें से Salhiya area, west Abdullah Mubarak area, Farwaniya area, इन सभी जगहों से, अलग-अलग जगहों से लोगों को गिरफ्तार किया गया। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों वो, वो आ रही है, वो आ रही दोस्तों रैम्पेड ड्रग डीलर के तरफ से। तो साथियों आपको बता दूं कुवैत में जो है काफ़ी लगभग पंद्रह से बाईस साल को बच्चों को वहां पे टारगेट किया जाता है, खास तौर पे वहां पे ड्रगिंग का आदत दिलाने के लिए, यानी नशीली पदार्थ का सेवन का आदत दिलाने के लिए। खास तौर पे स्कूल में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटी में काफ़ी ज़्यादा लोगों को टारगेट किया जाता है ताकि सभी लोग नशीली पदार्थ का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करने लगे। तो सरकार की तरफ से सभी को, कॉलेज को, स्कूलों को हिदायत दी गई है कि हर एक जगह पे सीसीटीवी कैमरा को लगाया जाए ताकि जो भी लोग वहाँ पे ये सब काम कर रहे हैं कैमरे के ज़रिए पकड़े जा जा सकें। क्योंकि दोस्तों कुवैत में जो है काफ़ी भारी मात्रा में लोग वहाँ पे ड्रग्स का सेवन करने लगे हैं, ख़ास तौर पे बच्चे लोग जितने हैं वो लोग काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे कर रहे हैं। अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही है मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से आ रही है। तो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से मुबारक अल कबीर एरिया में दोस्तों एक कैंपेन चलाई गई थी। कैंपेन के दौरान तीन लोगों को अरेस्ट किया गया लगभग 830 बोतल के साथ, शराब की बोतल जो कि लोकल शराब जिसमें होती है वो लोकल शराब को जब्त किया गया है। तो अथॉरिटी की तरफ से फिलहाल अभी तीनों को गिरफ्तार कर लिया गया। दोस्तों तीनों का तीनों जो रहने वाला है वो कुवैती नागरिक ही है। तो साथियों ये मुबारक अल कबीर एरिया में काफ़ी दिनों से ये सब काम वो कर रहा था, जिसके बाद किसी के द्वारा अथॉरिटी को भनक लगी और वहाँ पे छापेमारी की गई। छापेमारी के दौरान सभी को गिरफ्तार किया गया और जो भी चीज़ें थी, नशीली चीज़ें थी, शराब वगैरह, सभी को जब्त कर लिया गया है।
अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही है साथियों, वो बहुत ही बड़ी खबर है। खबर इसलिए दोस्तों बड़ी है क्योंकि बताया गया है कि Fatwa Department का सिस्टम जो है पूरी तरह से साइबर साइबर जो है वो हैक कर लिया गया था। तो अच्छी खबर दोस्तों ये है कि साइबर सिक्योरिटी डिपार्टमेंट की तरफ से तुरंत उसे वापस लाया गया। पर साथियों इतनी बड़ी दोस्तों डिपार्टमेंट को हैक करना कोई आम बड़ी बात नहीं है, वो भी कुवैत का। तो इसे फिलहाल वापस ला लिया गया है, पर Fatwa Department का कुछ देर के लिए सभी चीज़ों को हैकर के द्वारा हैक कर लिया गया था। अगली जो अपडेट दोस्तों साथियों आ रही है वो भी साथियों आ रही है अरेस्टिंग को लेकर। तो साथियों वहाँ पे कुवैत में वहाँ पे फिर से भारी मात्रा में लोगों को गिरफ्तार किया गया है। दोस्तों गिरफ्तार करने का गिरफ्तार किया गया दोस्तों जो ज़बर अल ब्रिज है वहाँ पे। अब साथियों वहाँ पे वो लोग क्या कर रहे थे, शराब के नशे में थे दो तीन लोग, तीनों को गिरफ्तार किया गया है और सभी पर कानूनी कार्रवाई करके जेल भेज दिया गया। तीनों के तीनों कुवैती नागरिक थे। तो ये कुछ अपडेट्स थी, कुछ खबरें थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोग को इसकी जानकारी हो सके। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।